ये हो क्या रहा है, क्यों चाहिए Pfizer की vaccine? मैं आपको एक छोटी सी बात बताता हूँ। Pfizer को सेंट्रल गवर्नमेंट ने जब बोला था कि आप यहाँ ट्रायल कर लीजिए, Pfizer ने मना कर दिया था कि हमें कोई ट्रायल नहीं करने, ठीक है ना। Pfizer से जब सेंट्रल गवर्नमेंट ने बात करी कि आप आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या रहेगी और कैसे हिसाब रहेगा, Pfizer ने ट्रायल रन करने से मना करा, Pfizer ने रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने से भी मना कर दिया कि अगर कल को किसी भी एक इंसान की भी आ, कोई सीवियर इलनेस हो जाती है, किसी की तबीयत ज़्यादा ख़राब हो जाती है vaccine लगने के बाद, तो सारी जिम्मेदारी vaccine निर्माता की नहीं होगी, सारी की सारी जिम्मेदारी सेंट्रल गवर्नमेंट की होगी। जब आप यहाँ ट्रायल भी नहीं करने आ रहे हो और आपको सारी जिम्मेदारी भी सरकार की चाहिए, आप फिर आप यहाँ आ ही क्यों रहे हो और आप यहाँ आना ही क्यों चाहते हो? मैं आपके मन में वहम नहीं डालना चाहता, बट Pfizer से रिलेटेड तो बहुत सारे इश्यूज आते हैं, ठीक है ना। और दूसरी बात, उसमें खर्चा इतना है साहब, हद से ज़्यादा खर्चा है सर, इतनी महंगी vaccine है वो। और चले ठीक है, महंगा सस्ता एक बार को देखा भी जाए, आदमी की जान इंपॉर्टेंट है, पर दूसरी बात क्या है कि उसको ट्रांसपोर्टेशन कैसे करेंगे, वो minus eighty minus seventy degree चाहिए उसके लिए सर, कहाँ रखेंगे उसको? इतनी फैसिलिटीज़ आपको नहीं दी है, आपके पास नहीं है इतनी फैसिलिटीज़ कि आप minus eighty minus seventy minus sixty degree temperature maintain कर सको। जहां कोविशील्ड और कोवैक्सीन में आपको चार डिग्री मेंटेन करना, वहां तो आपने एक एक स्टेट में ग्यारह ग्यारह लाख वेस्ट कर दी। एक स्टेट की बता रहा हूं मैं, इतनी सारी वेस्ट हुई है वहां पे, ग्यारह लाख हो रही है, कहीं एक लाख वेस्ट हो रही है, कहीं दो लाख वेस्ट हो रही है। बहुत बड़ा आंकड़ा है जो वेस्टेज का आंकड़ा है, कम से कम वेस्ट तो मत करिए इतना vaccine. ठीक है, मैं बोलता हूँ कि हर चीज़ जानबूझ के नहीं की जाती, कुछ हो सकता है, बट कुछ चीज़ों को शायद ना संभाला जा सकता था, उसके बाद वो ख़राब हुई है, तो कम से कम उतने पे तो ध्यान दे सकते हैं ना आप। बहुत बड़ा ना आंकड़ा है खबर ख़राब होने का, मेरे पास एग्जैक्ट नंबर्स नहीं है कि अब तक इंडिया में कितना वेस्ट हो चुका है, बट vaccines बहुत वेस्ट हुए हैं सर। आप जाइएगा गूगल पे सर्च कर दीजिएगा, आपको पता चल जाएगा कितना वेस्टेज हुआ अब तक vaccines का। खेल बना के रख दिया लोगों ने। अरे वैसे ही इंसान की जान को है नहीं, ऊपर से इतना वेस्टेज चल रहा है vaccine का, और आप उन्हें मेंटेन कर लेंगे जहां माइनस एट्टी डिग्री और माइनस सेवेंटी डिग्री को उस पर रखनी है। आप रहने दीजिए सर, क्यों खामा खा पे वो बोल रहे हैं। आप पे ऑक्सीजन जब आए थे तो टैंक तो भेजे नहीं गए लेने, आपके पास टैंक तो थे नहीं जो लेके आएंगे उन्हें, ट्रक्स तो आपके पास अवेलेबल नहीं थे, और आप इन्हें मेंटेन कर लेंगे।
और मुझे एक बात और समझ नहीं आती है, सेंटर और स्टेट का पता नहीं अलग ही लफड़ा चल रहा है इन लोगों का। पहले इन लोगों ने बोला सेंटर को जिम्मेदारी नहीं लेनी चाहिए, सारी जिम्मेदारी स्टेट को देनी चाहिए vaccine की। जब स्टेट्स को सारी की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दी तो सेंटर का तो कुछ अपना काम ही नहीं है जी, वो तो कुछ कर ही नहीं रहे। अरे भाई पहले आप ही ने जिम्मेदारी मांगी और अब आप ही बैक ऑफ करके उसके ऊपर जिम्मेदारी डाल रहे हो। चलो ठीक है, सही है, कोई नहीं, करिए, आपका काम है। और और रही बात इसकी Pfizer की, आप देख रहे होंगे ये जो सोरस स्पॉन्सर्ड जो मीडिया है, ठीक है ना, मैं नाम यूज़ कर रहा हूँ सोरस स्पॉन्सर्ड मीडिया, अब आप जाने कौन सी कौन सी हैं, गूगल कर लीजिएगा अगर मिल जाएगा आपको। ये लोग पीछे ही पड़ गए हैं Pfizer और MODERNA के, कमीशन बन रहा है क्या आपके पास है? और बहुत सारे और भी आ, vaccine जो हमारे यहाँ पे पी एस यू जो हैं और जो अलग अलग कंपनीज हैं उनको भी दे दिया गया है अपनी लैब्स में। B S L three facility होनी चाहिए, पहली बात तो ये, ठीक है ना। वो मैंने उस दिन भी बोला था, vaccine कोई बच्चों का खेल का नहीं है बनाना, आपको काम देखना पड़ता है भैया यहाँ पे बन पाएगी नहीं बन पाएगी, आपको यूनिट्स लगाने पड़ते हैं, आपको वो रॉ मटेरियल चाहिए होता है, कलेक्ट करना पड़ता है पहले, उसके बाद चीज़ चालू होती है। आपको ये है कि बस इसको दे दो ये भी बना देगा। अरे भाई दूध नहीं गर्म करना, हजार बार बोल चुका हूं मैं, उसके बस की होगा तो बनाएगा ना। है हमारे पास लेबोरेटरी, बट ये तो पता चले कि कौन सी बना सकती है। आप लोगों को ये लगता है कि भैया इसको भी दे दो, उसको भी दे दो, वो भी दे दो, सबको दे दो, सब बना लेंगे, बना लेंगे, बट क्या वो बना सकते हैं, सवाल ये है, ठीक है ना। मेरी बुक पढ़ने को मैं बोलूँ कोई भी बुक पढ़ देगा, बट क्या उसको प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट कर सकता है क्या वो आदमी भी? अगर जिसको नॉलेज होगी, जिसके पास वो सामान होगा, जिसको पता होगा कि इसमें करना क्या है, वही तो कर पाएगा ना। मैं कल को बोल दूं डी एन ए आइसोलेट कर दो, आप कर दोगे क्या डी एन ए आइसोलेट? आपको मैं इक्विपमेंट्स ना दूं, आपको मैं प्रोसीजर ना दूं, आपको प्रोटोकॉल ना पता हो, आप कैसे कर दोगे D N A isolate? But D N A isolate करने चल दिया और सेंट्रीफ्यूज है नहीं आपके पास। ऐसे नहीं होता भाई साहब, पहले सब कुछ देखना पड़ता है, उसके बाद जिम्मेदारियां मिलती हैं सबको। यहाँ मजाक नहीं चल रहा है। यहाँ आपको पता है कितने करोड़ों का नुकसान हो जाता है एक एक बार में ही। तो यहाँ Pfizer ने तो सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने से मना कर दिया, पर इन लोगों को पड़ी हुई है कि आओ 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 इधर आ जाओ। देखिए जब जब चीज़ें ज़्यादा बढ़ने लग जाती है ना, तो दूसरी तरीके से भी एक बार सोच लेना चाहिए कि कहीं इसके पीछे कुछ है तो नहीं।
मैंने तो कोई पिक्चर्स भी देखे हैं, गेट्स की जो वाइफ है वो घूम रही थी इधर उधर, जो आपके इनके वुहान के रिसर्च लैब्स की फ़ोटो है शायद वो, और जो इनका Pfizer का भी वहाँ पे एक वुहान में भी एक सेंटर है जहाँ तक मुझे सुनने में आया है, इनकी एक रिसर्च लेबोरेटरी है वहाँ पे भी Pfizer की। अब क्या लिंक्स है मुझे, मैं ज़्यादा उन बातों में नहीं पढ़ना चाहता, मैं इस वीडियो पे ज़्यादा बोल भी नहीं सकता, बट आपके पास भी ये मोबाइल फ़ोन है, आप भी कुछ सर्च कर सकते हैं, आप ज़रा एक बार पढ़ के देख लीजिएगा, ठीक है ना। वो वही बिल गेट्स जो ये बोल रहे थे कि इंडिया के साथ कोई भी फार्मूला शेयर करने की कोई ज़रूरत नहीं है vaccine का। भाई साहब बहुत बहुत धन्यवाद, हम बहुत सफिशिएंट है सर, आप ना ही आए ना तो ही बेहतर है सर। आप पेटेंट वो कोवैक्सीन के लिए उसके बोल रहे थे ना, I P वो उठवा दीजिए सर, बहुत बहुत आभार आभारी होंगे हम आपके अगर आप ये पेटेंट वगैरह सब कुछ ख़त्म करवा दे तो। हम तो बोलते हैं कि वो नॉलेज जो शेयर ना हो वो नॉलेज ही कैसी होता क्या है, पेटेंट्स के चक्कर में एक टेक्नोलॉजी एक चीज़ एक ही कंट्रीज़ में एक ही नेशन के लिए रह जाती है। वो जो चीज़ आप शेयर नहीं कर सकते क्या ही कर लोगे फिर आप उसका, वो नॉलेज किसी काम की नहीं सर जिसे आप शेयर नहीं कर सकते। मैं भी इसी कम्युनिटी से हूँ, मैं भी रिसर्चर हूँ, पर मैं इस चीज़ के बिल्कुल खिलाफ हूँ ये जो पेटेंट और ये सब होते हैं, ठीक है ना। और सर पेटेंट का तो सर वही वाली बात है, आप आप बात ही ना करें तो ही बेहतर है सर, ठीक है ना। पेटेंट से ज़्यादा मारे हम जितने हैं ना हम ही जानते हैं सर, आप रहने दीजिए। आपको ये लग रहा था कि आप फॉर्मूला दे दोगे तो पता नहीं यहाँ तो चमत्कार हो जाएगा जैसे भारत में, आपने नहीं दिया ना। हमारे पास सफिशिएंट वैक्सीन्स हैं, ठीक है ना। भारत बायोटेक की हमारे पास होल विरियन इनएक्टिवेटेड भी है, जाइडस की डी एन ए भी है, जिनोवा की आर एन ए भी है, बायोलॉजिक्स ई की सब यूनिट भी है, ठीक है। और सुनना है सर, कोविशील्ड भी है हमारे पास सर, ऑल्दो वो एस्ट्राजेनिका के साथ टाई अप है बट वो भी है हमारे पास। अभी स्पुतनिक भी है, ऑल्दो रशिया की है, पर ये जो बाकी की छः बोली है ना ये हमारी ही है, ठीक है। जाइडस वाली डी एन ए vaccine भी अभी जून में आ जाएगी सर। आपसे तो बहुत बहुत धन्यवाद, आप दूर ही रहिए सर हमारे देश से इस vaccine के मामले में। तो आपको बाकी और जो करना गेट्स फाउंडेशन को आप करिए, पर इस मामले में आप दूर रहिए, क्योंकि बहुत बहुत मैं तो सच्ची बोलता हूँ, मुंह की बात छीन ली थी आपने वो तो बोल के। आपको क्या लगता है हम बेवकूफ़ है क्या, हमें नहीं पता था कि क्या होने वाला है यहाँ पे।
शायद अप्रैल में जून की बात थी, मेरे गैप पे ऊपर जो सोशल मीडिया अकाउंट है वहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है ना, पिछले साल की बात बता रहा हूँ मैं, जब तो vaccine का इस टाइम पे कुछ चल भी नहीं रहा था। मैं शेयर भी कर दूंगा वो आपके साथ, स्क्रीन पे आ भी जाएगा आपके। वहाँ साफ साफ लिखा आया हुआ है मैंने कि अगर इंडिया ने अपनी vaccine नहीं बनाई ना तो भैया हाथ जुड़वा लेना इस देश से, तो ये जीना हराम कर देंगे दुनिया वाले। मैं मैं मानता हूँ मदद आती है बहुत देशों से, पर कितनी आएगी, कितनी आ सकती है ये तो बताइए। सब कुछ बनने का सामान ही इंडिया में है, इंडिया से अच्छी फार्मेसी और कहीं दुनिया में नहीं है। अगर हमारे पास ही नहीं होती ना तो हमें ही लेने के देने पड़ जाते। और हमारे पास बहुत अच्छे अच्छे साइंटिस्ट, हमारे पास बहुत अच्छे डॉक्टर हैं सर, बहुत दिमाग है उन लोगों में। आपकी हमें खैरात की कोई ज़रूरत नहीं है, मोहताज नहीं है सर हम आपके। बहुत बहुत धन्यवाद उसके लिए। तो।